साथियों, दुनिया में उसी की बात सुनी जाती है, जिसमें सम होता है, जो सिर्वर लोता रहता है, उसकी कोई नहीं सुनता, तम थारत इसमें सम्हें प्वारत भी होगा, और असर्दार भी होगा. पहले क्या होता था पहले क्या होता था पाकिस्तानी से आतर के आते थे हमारे हाथ दमाते करते जाते थे अग्रेक्ष की सरकार दुनिया में रोचित्या में मारा है यही करते जना रोना रोते जना यहार है अब आतन के सरप्रस्टों में जब वुरी में जल्टी की तो देश की भी जवानों ने सर्शिकल साइड करके दिन में भी सारे सिखा दे थे अग्रा में दूरी पड़ी गल्टी कुलवामा में की तो हमने उन्हें एर साइड करके गड़ में कुछ कर मारा है और अब यह उतर वालों को में समझा गया है कि अगर त्री सी गल्टी करने की गल्टी की तो लेने के तेले बढ़ जाएंगे आज आपका जोकेडार आपके पेच खड़ा है और पागिस्तान की पूरी जड़कार दुनिया भर में रोती रहती हैं रोती हैं आज पूरी दुनिया भारत के साथ खड़ी है और पाकिस्तान के अपनों ने भी उझे निद्धे लिया पूरा मेरे साथ यह बताओं आप बताएंगे जब सवाब कुछी बताओंगे जवाब होगे क्या सारत का सम्दिक्रा एक देजिक्रा आप पताएंगे आपको वखने वाली सरकार चाहिए या संदार हिंदुस्तान चाहिए भारत के पास तत्त भड़ से सेटेलाइट को मारने वाली सक्डिक्ठी लेकिन कॉंग्रेस की सरकार से जब पैज्यानिकों ने इजाज़त मांगी लेकिन वो रिमोट कंट्रोल वारी सरकार देगे वैठे थी वो सरकार काप रही थी साथ्यों जब इस चोगिदार की सरकार से वैठ्याग दिनों को वैठ्यानिकों ने पूछा तो लाने कावराई अरे कल करें सो आज़कार और हमने स्टैलाइट को निशाना बने वने वाली मिसाइल की परिक्षर को तूरद हारी जंडी देदी स्टैलाइट को भारत ने अंत्रिच में भी स्टैल कर दी और अंत्रिच में भारत का श्यांता पकरशाल आज जर्चा का पिशेव अब जल ठल अरे नाद उससे भी आजे अंत्रिच में भी स्टैलाइट कोई स्टैलाइट कोई स्टार चोचेएँ